हे गाइस, तो आज हम लेके आए हैं आपके लिए जो हमारी लास्ट पोएम है AUNT JENNIFER'S TIGERS के शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस और previous YEAR QUESTION, जो हमारा थर्ड वीडियो होता है किसी भी चैप्टर की सीरीज़ का। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस हमें दे हमें आज करने हैं cover. What ideology does Aunt Jennifer's poem propound? क्या आइडियोलॉजी जो है आंट जेनिफर की जब हमने पोएम पढ़ी प्रोपाउंड, प्रोपाउंड यानी कि होता है कि क्या चीज़ें मैसेज देता है, क्या आइडियोलॉजी बताता है हमको। तो the AUNT JENNIFER'S TIGER is critical of the male world. तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, critical of the male world, केवल जो मेल की दुनिया है उनके प्रति बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। It criticises the male society for terrifying and oppressing women like Aunt Jennifer. तो क्रिटिसाइज करता है यानी कंडेम करता है, उनको गलत बताता है मेल सोसाइटी को, फॉर टेरिफाइंग डराने के लिए और ऑप्रेस करने के लिए, दबाव दबाव डालने के लिए, like womens like Aunt Jennifer. Question number two, how has Aunt Jennifer created her tiger? किस तरह से आंट जेनिफर ने अपने टाइगर्स को क्रिएट किया है। What traits of the tigers do they reveal? और क्या ट्रेट्स हैं उन जो टाइगर क्रिएटेड हैं उनमें टाइगर्स के क्या कौन कौन से ट्रेट हैं जो वो रिवील करते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं। Aunt Jennifer has embroidered the tigers on the panel with a ivory needle and a wool. तो आंट जेनिफर ने एम्ब्रॉयडरी की है, एम्ब्रॉयडरी करके बनाया है उन टाइगर्स को एक पैनल पे। पैनल आप जानते हैं एक, एक स्क्रीन टाइप की चीज़ होती है जिसमें हम एम्ब्रॉयडरी करते हैं नीडल की मदद से। और नीडल कौन सी है, वो आइवरी नीडल है और वूल की वूल की मदद से एम्ब्रॉयडरी की जा रही है। The tigers that she has created are wild, वो वाइल्ड टाइगर्स हैं और फ्री फ्री हैं, bright golden yellow, bright golden yellow colour के हैं। डेनिजन्स में, डेनिजन्स हैं एक ही जगह पाए जाते हैं यानी फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, ऑफ द ग्रीन फॉरेस्ट। ठीक है, they are fearless and bold, वो किसी से डरते नहीं हैं, बहुत बोल्ड हैं। जंपिंग अराउंड विथ कॉन्फिडेंस, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ इधर उधर जंप करते हैं, इधर उधर चलते हैं। Totally oppose to her own character, और उनके जो खुद का कैरेक्टर है यानी आंट जेनिफर का जो कैरेक्टर है उनके ठीक अपोजिट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What do you mean by the certainty that tigers possess? आप जो सर्टेनिटी टाइगर में जो एक, एक, एक वो है, इनके निश्चित होना कोई चीज़ उनके अंदर, जैसे अगर कोई काम करना है तो दे आर सर्टेन, वो एकदम निश्चित है कि हो जाएगा क्योंकि वो किसी से डरते नहीं हैं और वो वो काम करके मानेंगे। ठीक है, तो वो जो सर्टेनिटी है उसका क्या मीनिंग है, तो देखिए इसका मीनिंग क्या है। The tigers use to fear the man, जो टाइगर्स होते हैं वो लोग से डरते हैं, लोग से मतलब कि हंटर्स वगैरह से डरते हैं। But once they were made by Aunt Jennifer they learn courage. एक बार जब वो आंट जेनिफर द्वारा बनाए गए तो उनमें, मतलब कहने का मतलब कि आंट जेनिफर ने जो टाइगर बनाए वो एक अलग तरह के टाइगर्स हैं, वो इतने स्ट्रॉन्ग, इतने बोल्ड हैं और बहुत ज़्यादा करेजियस टाइगर्स हैं। इन द न्यू बर्थ, ये जो नया उनका जन्म हुआ है आंट जेनिफर द्वारा, these tigers feel at ease and confidence, बहुत ईजी फील करते हैं, बहुत कॉन्फिडेंट फील करते हैं।
Now they do not have to run away from anyone अब वो उन्हें किसी से डर के भागने की ज़रूरत नहीं है। They move slowly and run ferociously वो आराम से अगर चलना होता है तो बहुत आराम से स्लोली चलते हैं और उनको अगर भागना होता है तो फेरोशियसली बहुत ज़्यादा तेज़ और बहुत उस तरह से भागते हैं, ठीक है? फेरोशियस तरीके से भागते हैं। मीनिंग आप देख सकते हैं जैसे गूगल पे सर्च करके। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> How does the poet describe Aunt Jennifer's tigers जो how does poet किस तरह से आंट जेनिफर्स टाइगर्स को डिस्क्राइब करते हैं? तो डिस्क्रिप्शन कैसे देते हैं वो? कि the poet describes Aunt Jennifer's tigers as bright topaz denizens of the green world bright topaz denizens हैं ग्रीन वर्ल्ड के, वो फियरलेस हैं they pace in sleek chivalry तो बहुत आराम से स्लीकली और स्मूथली उनके मूवमेंट्स हैं। नेक्स्ट देखिए what will happen to Aunt Jennifer's tigers when she is dead जब आंट जेनिफर की डेथ हो जाएगी तो उनके टाइगर्स का क्या होगा? The tigers created by Aunt Jennifer's are eternal वो हमेशा रहेंगे क्योंकि वो एक नॉन लिविंग थिंग पे बने हुए हैं, यानी वो खुद भी नॉन लिविंग थिंग है थ्रेड से बने हुए हैं तो वो हमेशा वही रहेंगे। They will keep on prancing even after her death और उस, और उनके मर जाने के बाद भी वो हमेशा उस पर रहेंगे प्रांस करते रहेंगे, यानी पर्सोनिफाई किया गया है यहाँ पे प्रांस प्रांस करने को। असल में तो प्रांस नहीं करेंगे, लेकिन वो हमेशा उसी उसी स्टेट में रहेंगे वहीं पे। These tigers are born out of her imagination in response to the oppression she goes through in the part patriarchal society. तो ये किस किस इसका जिनका जन्म किस तरह से हुआ है, उनकी इमेजिनेशन के द्वारा हुआ है। इन रिस्पॉन्स, किसके रिस्पॉन्स के प्रति ऑपरेशन, जो ऑपरेशन यानी डोमिनेशन या दबाव जो उन्हें पैट्रियार्कल सोसाइटी में फेस की है उन्होंने, उसके कारण उनका उनका जन्म हुआ है, उनकी इमेजिनेशन में जन्म हुआ है। आंट जेनिफर के इमेजिनेशन वाले टाइगर्स हैं ये, इसलिए हमेशा रहेंगे, हमेशा प्रांस करते रहेंगे उनकी डेथ के बाद भी। What is the weight that lies heavy on Aunt Jennifer's hand? How is it associated with her husband? वो जो वेट है जो कि आंट जेनिफर के हैंड में, लाइक हैंड में है, हाथ में जो हाथ से जुड़ा हुआ जो भार है वो क्या है, ठीक है, और how is it associated with her husband, और वो उसके हस्बैंड से किस तरह से एसोसिएटेड है, किस तरह से रिलेटेड है। Aunt Jennifer had a troubled married life with her with a domineering and oppressing husband. Aunt Jennifer की बहुत ज़्यादा ट्रबल मैरिड लाइफ थी और उनके जो हस्बैंड थे वो बहुत डोमिनेरिंग थे, डोमिनेटिंग थे, ऑपरेसिंग थे, ठीक है, बहुत सब्जुगेट करते थे वुमेन को। <clears throat> She tries to find refuge in art to fight these demons, but even here there is no such respite. उन्होंने ट्राई तो किया अपनी जो उनके प्रति ऑपरेशन ऑपरेशन या डोमिनेशन हो रहा था उसको फाइट करने का, और इन डेमंस को, ये डेमंस को यानी शैतान को उन लोगों को कहा जा रहा है, यानी कि उनके हस्बैंड या और कोई जो उन पर टॉर्चर वगैरह करते होंगे, तो उनके प्रति फाइट करने की कोशिश तो की, बट यहाँ पे भी उनको कुछ रिस्पाइट यानी होता है कुछ रेस्ट नहीं मिला, कुछ फ़ायदा नहीं हुआ इन सब करने के कारण।
और this makes her hand quiver so much that she finds it hard to knit. और यही इसी कारण ये आज भी बहुत डरी हुई हैं और क्विवर यानी कि बहुत ज़्यादा कांपती रहती हैं, इतना ज़्यादा कि उन्हें निटिंग करने के लिए जो वो कर रही थी, निटिंग कर रही थी या एम्ब्रॉयडरी कर रही थी, उसे वो करने में बहुत ज़्यादा <clears throat> परेशानी हो रही है, ठीक है। तो इस तरह से उस वेट का मतलब है, यानी कि वेट का मतलब समझ रहे होंगे कि वो जो टॉर्चर वगैरह जो ऑर्डील से उनको फेस करना पड़ा अपनी ज़िंदगी में, डोमिनेशन जो फेस करना पड़ा वो, पेन जो फेस करना पड़ा वो वो वेट हो गया। और उनके हस्बैंड से किस तरह से रिलेटेड है, क्योंकि वो उनका हस्बैंड या उन और कोई मैन उन पर डोमिनेट करते थे और मोस्टली हस्बैंड ही होते हैं, तो वही डोमिनेट कर रहे थे, इसलिए वो, वो उनको बहुत प्रॉब्लम हो रही थी उसके कारण, क्योंकि वो उनकी अपनी सेल्फ सेल्फ जो थी वो चली गई थी, वो की आइडेंटिटी खो चुकी थी। Question number seven, how are the tigers different from her? जो टाइगर्स उन्होंने बनाए हैं वो उनसे किस तरह से अलग हैं? The tigers of the Aunt Jennifer are quite different from, बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। कैसे डिफरेंट है देखिए, in fact they are exactly opposite to the oppressed submissive personality. वो बिल्कुल अपोजिट है जो ऑप्रेस्ड सबमिसिव पर्सनैलिटी किसकी, आंट जेनिफर की। The tigers are a symbol of strength, fierceness and beauty. Tigers जो है वो किस चीज़ के सिंबल हैं? स्ट्रेंथ की, ताकत की, फियर्सनेस की और ब्यूटी के सिंबल्स हैं। तो इस तरह से टाइगर्स बिल्कुल ही अपोजिट हैं उनके। Question number seven, question number sorry question number eight, what picture of male chauvinism, chauvinism का मतलब टायरनी, टायरनी का मतलब domination, do we find in the poem? ठीक है, हमें क्या उस पोएम में फाइंड करने को मिलता है आंट जेनिफर टाइगर्स में? तो देखिए, देखिए सो टू थाउजेंड सिक्सटीन का क्वेश्चन है। It shows constraints that a married woman experiences. ये कंस्ट्रेंट दिखाता है, ठीक है, जंजीरें दिखाता है जो एक मैरिड वुमेन की ज़िंदगी में आ गई हैं। Uncle's wedding band on Aunt Jennifer's hand symbolizes the oppressive band of patriarchal society. जो अंकल का जो वेडिंग बैंड है आंट जेनिफर के हैंड का हैंड पर, वो सिम्बलाइज करता है एक oppressive band of patriarchal society, पुरुष प्रधान सोसाइटी का एक ऑपरेसिव दबा दब, दबाने वाला बैंड, ठीक है। Aunt Jennifer is forced to live in accordance with the rules laid by her husband. और आंट जेनिफर जो है वो किस तरह से रह रही हैं, उस तरह से रह रही हैं, फोर्सफुली रहा उनको रखा जा रहा है, और इस तरह से जिस तरह से रूल जो उनके हस्बैंड बताते हैं बताते हैं ठीक उसी तरह से उनको रहना पड़ रहा है, यानी उन पर बहुत ज़्यादा फोर्स फोर्सफुली उनको रखा जा रहा है। She does not have any freedom, उनके उनके ऊपर कोई फ्रीडम नहीं है, कोई आज़ादी स्वतंत्रता उनके जीवन से ख़त्म हो चुकी है। Question number nine, Aunt Jennifer's effort to get rid of her fear prove to be futile. Futile का मीनिंग होता है पॉइंटलेस या जो जिसका कोई अर्थ अर्थ ना निकले, जिसका कोई सेंस ना निकले, ठीक है। आप कोई कोई काम कर रहे हैं अगर वो चीज़ हो नहीं रही है तो आप उसको फ्यूटाइल बोलेंगे, सारा एफर्ट्स को फ्यूटाइल बोल देते हैं। Aunt Jennifer's efforts to get rid of her fears prove futile. जितना भी उसने एफर्ट किया अपने फियर्स से बचने का, वो सब फ्यूटाइल हो गया, बेकार हो गया। She embroiders tigers, a symbol of desire of free spirit, but her inner spirit has been jailed by the patriarchal society. वो एम्ब्रॉयडरी करती हैं टाइगर्स की, जो कि सिंबल हैं एक free spirit of a desire of a free spirit, एक डिज़ायर की जो उनकी है, जो कि एक फ्री स्पिरिट की डिज़ायर करती हैं वो, But her inner spirit has been jailed by patriarchal society. बाहर से तो वो ऐसी चीज़ें बनाती हैं जिससे उनको रिस्पाइट मिलती है, एक आज़ादी की फीलिंग आती है, लेकिन अंदर से उनकी जो इनर स्पिरिट है वो पूरी तरह से जेल्ड है एक पैट्रिका पेट्रियार्कल सोसाइटी के अंदर। The society did not show any concern for aunt suffering. जो सोसाइटी है वो भी कोई कंसर्न नहीं शो कर रही है आंट को जो झेलना पड़ रहा है उसके प्रति, और इवन हर डेथ, और उनके डेथ के प्रति, क्योंकि हमने हमने देखा है कि डेथ के प्रति भी उनको कुछ नहीं फ़ायदा हो रहा है, डेथ डेथ से भी उन, उनको कोई छुटकारा नहीं मिल रहा अपनी पेन से, उसका उनका पेन उनके इनर स्पिरिट में बस चुका है। Her loss of freedom was her own loss, और उनका जो फ्रीडम का लॉस था वो उनका खुद का ही लॉस था, वो अपने अपनी आइडेंटिटी को भूल चुकी थी। ठीक है। Question number ten in the poem Aunt Jennifer's Tigers, what is the contrast between the reality of Aunt's life and her imagination? तो जो पोएम है आंट जेनिफर्स टाइगर्स, उसमें क्या कंट्रास्ट शो किया जा रहा है between the reality of Aunt Jennifer's tiger और उनके इमेजिनेशन, जो इमेजिन कर रही हैं, यानी जो टाइगर्स वो इमेजिन कर रही हैं और उनकी असली ज़िंदगी जो है, रियलिटी जो है, उनमें क्या डिफरेंस है। तो Aunt Jennifer is timid, nervous and living a fearful existence in a male dominated atmosphere. जो आंट जेनिफर हैं टिमिड हैं, बहुत डर डरपोक हैं, नर्वस हैं, बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाती हैं, are living and living a fearful fearful existence, बहुत ज़्यादा डर डर के ज़िंदगी जी रही हैं in a male dominated atmosphere, male के द्वारा जो डोमिनेट किया गया एटमॉस्फेयर है। Whereas her tigers are bold, proud, fearless masters prancing freely in their domain, जबकि उनके टाइगर्स बहुत बोल्ड हैं, बहुत प्राउड हैं, किसी से डरते नहीं हैं और अपने खुद के मालिक हैं, प्रांस करते हैं यानी आराम से खूब इटला इटला के चलते हैं फ्रीली इन द डोमेन, अपने अपने डोमेन या अपने इलाके में। ठीक है, तो इतना था हमारे आज की वीडियो में। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा आपको वीडियो। सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल जो कि है V S S T Kapoor. और मैं मिलता हूँ आपको, तो ये सीरीज़ ख़त्म हो चुकी है, मोस्ट प्रोबेबली अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो विस्टास की सीरीज़ भी हम लोग बना सकते हैं, तो उसके लिए आप लोग कमेंट में मुझे बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही, चलिए मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.